तो दोस्तों वैसे छात्र एवं छात्राएं जो क्लास टेंथ अथवा क्लास ट्वेल्थ का फाइनल बोर्ड एग्जाम दिए, तो आप सभी को बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में चल रहा है कि रिजल्ट जो है फाइनल रिजल्ट कब तक जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि इसके पीछे एक रीज़न है दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट का नंबर कम आता है, बहुत सारे स्टूडेंट का नंबर एक नंबर, दो नंबर अथवा पाँच नंबर के चलते फेल कर जाते हैं। इसी को देखते हुए बिहार बोर्ड बहुत जल्द रिजल्ट जारी करने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि जो स्टूडेंट का मन चाहा नंबर नहीं मिलता तो स्टूडेंट कंप्लेन करते हैं, स्क्रूटनी करते हैं, कंपार्टमेंटल एग्जाम देते हैं जिससे उनका अच्छा नंबर आए। इसी को देखते हुए आप सभी का जो रिजल्ट है वो बहुत जल्द जारी करने वाला है बिहार बोर्ड। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिलने वाली है कि आपका रिजल्ट में है क्या परिवर्तन किया गया है, कितने प्रतिशत कॉपी का जो मूल्यांकन है वो समाप्त हो चुका है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें इस चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सभी हिंदी माध्यम छात्रों के लिए खुशखबरी, डॉट नेट पर चल रहा है बवाल ऑफर, जिसमें नौवीं और दसवीं का पूरा कोर्स सभी सब्जेक्ट का दिया जा रहा है तीस हज़ार नहीं बल्कि तीन हज़ार में, और वहीं दसवीं और बारहवीं का पचास हज़ार वाले कोर्स सिर्फ पाँच हज़ार में दिया जा रहा है। इस कोर्स में डेली वीडियो क्लासेज, रोजाना होमवर्क, डॉट्स का समाधान, टीचर नोट्स, पिछले सालों का पेपर, क्विज और अंत में पूरे कोर्स की रिवीजन भी। इस कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। और मज़े की बात है दोस्तों, इस लिंक पर जाकर यदि आप M97 Study का कोड लगाएं तो मेरे तरफ से पाँच सौ रुपये का और छूट पा सकते हैं। तो देरी किस बात के दोस्तों, जाओ और इस कोर्स को खरीदो, इस बवाल ऑफर का फ़ायदा उठाओ।
तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को बता दें कि बिहार बोर्ड की तरफ से एक इन्फॉर्मेशन जारी किया जा रहा है कि bihar board BSEB twelfth result दो हज़ार इक्कीस जानिए कब तक जारी होगा बिहार बोर्ड बारहवीं का result. Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर चेक कैसे करें। यानी कि दोस्तों आप सभी को बता दें कि आपको रिजल्ट जो चेक करना है कैसे चेक करना है आपको पूरी अच्छी तरह से बताने वाले, रिजल्ट भी कब तक जारी किया जाएगा उसकी भी जानकारी अच्छी तरह से मिलने वाली है। तो देखिए दोस्तों, बताया जा रहा है कि कोरोना के मुश्किल समय में विभिन्न राज्यों ने हालात काबू किए और परीक्षाएं आयोजित करवाने में सफल रहे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि कोरोना काल में बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जो एग्जाम भी ले लिया है, अब रिजल्ट की बारी है। दोस्तों आप सभी को बता दें इनमें बिहार भी शामिल रहा है। बिहार बोर्ड ने फरवरी दो हज़ार इक्कीस में बारहवीं की परीक्षाओं आयोजित करवाई थी और अब लाखों छात्रों का रिजल्ट इंतजार है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि फरवरी में आपका एग्जाम शुरू हुआ था, एक फरवरी से लेकर के तेरह फरवरी तक क्लास ट्वेल्थ का। वहीं बता दें पटना से खबर है कि बिहार स्कूल परीक्षा बोर्ड यानी कि दोस्तों BSEB अगले कुछ दिनों में अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर कक्षा बारहवीं का दो हज़ार इक्कीस परिणाम घोषित करने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें क्लास ट्वेल्थ का जो रिजल्ट है वो घोषित करने जा रहा है। बता दें कि कई मीडिया रिपोर्टों ने पहले दावा किया है कि बिहार बोर्ड यानी कि ट्वेल्थ रिजल्ट का परिणाम फरवरी में घोषित किया जाएगा, लेकिन बोर्ड के अधिकारियों ने इस सभी रिपोर्ट का खंडन किया था। मतलब इन्फॉर्मेशन दे रहे थे कि आपका रिजल्ट जो है फरवरी में आ जाएगा, मार्च में आ जाएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है कि अब माना जा रहा है कि मार्च के आखिरी या अप्रैल के पहले हफ्ते में रिजल्ट जारी किया जा सकता है। यानी कि दोस्तों पहले इन्फॉर्मेशन निकल के आ रहा था कि 26 मार्च को आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, लेकिन इस रिपोर्ट के मुताबिक आप सभी को बता दें कि आपका मार्च में आया तो आया, नहीं तो अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। बिहार बोर्ड के अधिकारियों का साफ कहना है कि इस बार पिछले साल से जल्दी परिणाम जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स विषयों की कॉपियों को जांचने का काम जारी है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आपका जो मूल्यांकन है क्लास ट्वेल्थ और टेंथ का, दोनों का प्रक्रिया चल रहा है, जिसमें से बता दें दोस्तों कि बिहार BSEB twelfth result दो इक्कीस चौबीस मार्च से पहले घोषित हो सकता है परिणाम। बता दें पिछले साल तीन फरवरी से तेरह फरवरी के बीच परीक्षा हुई थी और चौबीस मार्च को परिणाम घोषित कर दिया गया था। अब पदाधिकारी कह रहे हैं कि रिजल्ट पिछले साल से पहले जारी कर दिया जाएगा, तो छात्र छात्राओं को उम्मीद है कि इस बार 24 मार्च से पहले रिजल्ट आ सकता है। बिहार बोर्ड के अधिकारियों के मुताबिक कोरोना महामारी पर कुछ काबू पाया गया है और इस कारण मूल्यांकन की प्रक्रिया में तेजी आई है। बता दें दोस्तों, परिणाम जितना जल्दी जारी होगा छात्रों को रीचेकिंग का उतना ही जल्दी मौका मिलेगा। यानी कि दोस्तों बता दें कि अगर कोई स्टूडेंट का अपना रिजल्ट में संतुष्ट नहीं है तो वो स्क्रूटनी भी करा सकते हैं, कंपार्टमेंटल भी देख सकते हैं। कोई स्टूडेंट को एक से पाँच नंबर के अंदर अगर फेल कर दिया जाता है तो वो कंपार्टमेंटल के जरिए पास हो सकते हैं, ग्रेस मार्क्स के जरिए ही पास हो सकते हैं। तो जितना जल्दी रिजल्ट आएगा उतना ही जल्दी सारे स्टूडेंट का जो हेजिटेशन रहेगा वो दूर होगा, ताकि अगले क्लास में वो एडमिशन करा सके। इसी को देखते हुए बता दें दोस्तों कि बिहार बोर्ड द्वारा जारी किए जाने के बाद BSEB की बारहवीं का परिणाम आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot government in या B S E B result dot com और Bihar dot inter edu dot dot com पर डाउनलोड के लिए उपलब्ध होगा। यानी कि दोस्तों तीन तीन वेबसाइट आपको बता दिया गया है कि आपको इंटर के रिजल्ट जो है चेक करने के लिए आपका तीन वेबसाइट बता दिया गया है कि आपको इस पर रिजल्ट देखना है। बता दें दोस्तों, छात्रों के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से भी परिणाम भेजा जाता है। इसके अलावा बिहार बोर्ड मेरिट लिस्ट और टॉपर्स के नाम भी प्रकाशित करता है। इस साल महामारी के बावजूद भी बिहार में बारहवीं कक्षा की परीक्षा देने वाले छात्राओं की संख्या बढ़ी है। बिहार बोर्ड के आंकड़ों के अनुसार इस साल लगभग तेरह पॉइंट पचास लाख छात्रों ने यह परीक्षा दी, जबकि पिछले साल यह आंकड़ा बारह पॉइंट पाँच था। यानी कि दोस्तों पिछला बार जो है स्टूडेंट की संख्या बारह लाख पाँच हज़ार थे, लेकिन इस बार साढ़े तेरह लाख स्टूडेंट परीक्षा में शामिल हुए। यानी कि दोस्तों साफ साफ यहाँ पे बता दिया गया है कि बिहार बोर्ड का जो रिजल्ट है क्लास ट्वेल्थ का वो जल्द से जल्द जारी कर दिया जाएगा। इसके पीछे रीजन साफ साफ पता चल गया है दोस्तों कि अगर कोई स्टूडेंट एक नंबर अथवा पाँच नंबर के पहले फेल कर जाते हैं तो उन्हें मौका दिया जाएगा फिर से रीचेकिंग का, स्क्रूटनी का। और अगर किसी स्टूडेंट को लगता है कि मेरा नंबर कम आया, वो फिर से स्क्रूटनी करवा सकते हैं। तो इसी के लिए सारे स्टूडेंट बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं अपने रिजल्ट को लेकर कि जितना जल्दी रिजल्ट आएगा उतना जल्दी आगे की प्रक्रिया शुरू करेंगे। तो दोस्तों सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिल गई होगी। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों,
मिलते हैं नेक्स्ट में, thank you दोस्तों।